हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। अभी बज रहा है, आज है मंडे, दस तारीख है, बज रहा है पौने नौ। और किंचू को मैंने नहला, किंचू नहा धो के, तो किंचू की आज हो रही है बहुत दिनों बाद क्लास। और और अब मेरी भी Azadi khatam हो गई, तो किंचू कर रहा है नहा धो के क्लास, मैंने नहला दिया है। बात
Who can I call?
Ma'am, I think it's uh, my What? Ma'am, how are your winter vacation?
Sorry?
Friends, how are your winter vacations?
Yes, yes, we are coming to that. Ma'am said that uh, hope you all had a relaxing Happy New Year.
नमक का हाथ दिख रहा है।
Hope you all had.
यहाँ मैं आ गई हूँ किचन में अपने, और सबसे पहला काम किंचू को नहलाने के बाद ही मैं अपनी चाय रखती हूँ, क्योंकि होता क्या है ना, फिर चाय उबलती रहती है उबलती रहती है, मुझे छानने का टाइम नहीं मिलता। और रख दो ना चाय एक बार बंद हो जाए गैस और आपने छाना नहीं है तो फिर चाय का वो ना टेस्ट दोबारा से नहीं आता। जो ताज़ा ताज़ा बना हुआ आप कप में डालो वो, और जो पाँच मिनट भी अगर आपने रख दी चाय तो उसका टेस्ट पता नहीं क्यों मुझे मुझे टेस्ट चेंज हो जाता है। तो बस मैं इसीलिए बाद में रखती हूँ। और अनुराग अपना उसमें लगे रहते हैं कामों में, सुबह की जो लॉगिन वगैरह होता है उसमें वो उठ नहीं पाते इतना भी, और कॉल वगैरह आती रहती है उनकी, इसलिए तो मैं प्रेफर करती हूँ कि किंचू को मैं एक बार बिठा दूँ क्लास करने के लिए, उसके बाद ही अपने सारे काम करूँ। तो यहाँ पे मैंने चाय वाय रख दी थी वहाँ पे, दूध और चाय दोनों। और यहाँ मैं आ गई हूँ बेडरूम में अपना बेड क्लीन करने, बेडरूम क्लीन करने। किंचू को बिठाने के बाद ना मैं बीच बीच में ये काम करती रहती हूँ, फिर किंचू के पास बैठ जाती हूँ, फिर आ जाती हूँ यहाँ काम करने। अदरवाइज़ पता है साढ़े दस तक फिर मैं वहीं बैठी रहती हूँ और मेरा कुछ काम नहीं हो पाता है, और मेड भी आ जाती है, आंटी वगैरह भी आ जाती हैं। तो यहाँ मैंने बेडशीट, ये वार्म बेडशीट है जो ब्लैंकेट और वो आते हैं, सेट है पूरा। मैं पिलो नहीं चढ़ाती कवर, क्योंकि ना मुझे वो अच्छे नहीं लगते, मुझे कॉटन ही फेस पे कुछ भी बॉडी में टच हो तो वो कॉटन ही हो, पता नहीं क्यों मेरे साथ ऐसा है। वुलन भी मैं टच नहीं कराती अपने बॉडी से, मतलब अंदर जो है ना मैं एक कॉटन लेयर ज़रूर डालती हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपना जो ब्रश से है ये बेडशीट वो झाड़ दिया है, क्योंकि मैं पूरा विंटर यही एक बेडशीट बिछाती हूँ। मेरे पास एक ही बेडशीट है, क्या करें यार, गरीब है ना <laughs> इसलिए। तो मैं इसको ना ड्राई क्लीन करा के बिछाती हूँ और फिर जब रखती हूँ अंदर बेड में डालती हूँ विंटर ओवर होने के बाद, तब भी मैं ड्राई क्लीन करा के रख देती हूँ। नहीं, तब मैं ड्राई क्लीन नहीं करा के रखती हूँ, ये मौके की बात है, अगर कुछ ऑफ़र आ रहा होता है तो मैं करा देती हूँ, अदरवाइज़ मैं ड्राई क्लीन जब निकालती हूँ तभी कराती हूँ। और बीच में मैं ना ये ब्रश और या फिर वैक्यूम क्लीनर से क्लीन करती रहती हूँ। ठीक है, यहाँ पे मेरा हो गया है पूरा रूम क्लीन। यहाँ पे जो भी रात का फैला फैला पड़ा होता है वो सब का, ये साइड टेबल है, इसको मैं as a dressing table use कर लेती हूँ। मेरे घर में सिर्फ ड्रेसिंग टेबल की कमी है, वो मैं जानबूझकर नहीं लेती हूँ, क्योंकि ना कोई यूज़ नहीं होता मुझे लगता है ड्रेसिंग टेबल का। जो मेकअप किट है आपका उसी में पड़ा रहता है सारा मेकअप। क्योंकि मेरी दीदी के पास है, दीदी बोलती है बस इतना ही यूज़ होता है क्रीम पाउडर की तरह, बाकी तो आप मेकअप अपना मेकअप किट में रखते हो। और यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ, इसके मामा ये लाए थे मैग्नेट, ये वो है बोर्ड, इसमें इसके साथ एरो निकले थे। और यहाँ पे इसने ना इसको सिर्फ दो तीन दिन खेला है, बाकी ये ऐसे ही पड़ा है। कोई भी टॉय मुझे लगता है घर में आता है ना बच्चा सिर्फ दो तीन दिन खेलता है और फिर उसके बाद नहीं खेलता। इसीलिए मैंने ना ये किंचू ज़िद कर रहा था उसके लिए, जो कार है ना, आ, मतलब जो मॉल्स वगैरह में कार चलती है बच्चों की, वो वैसी वाली, और वो आती है स्टार्टिंग ही दस हज़ार से होती है। तो मैंने बोला अनुराग को बोला, मैंने कहा अनुराग सिर्फ चार दिन दस दिन बस, कार तो चलो दस पंद्रह दिन चला भी लेगा, उसके बाद कोई मतलब नहीं है, मत लो। फिर अनुराग को बहुत बहुत दिन तक मैंने समझाया। वैसे एक, एक बार को अनुराग के मन में आ गया था कि चलो दिलवा देते हैं, बहुत दिन से बोल रहे हैं। यहाँ पे इसकी क्लास का थोड़ा सा ब्रेक मिला है तो ये वापस आ गया, यहाँ पे सोफे में कूद रहा है जो। और यहाँ पे ये दूसरा रूम जो भगवान वाला रूम है ना, वो मेरा ऐसा ही फैला पड़ा रहता है, पता नहीं क्यों स्टोर रूम जैसा बन जाता है। यहाँ मैं बीच में चाय मेरी बन गई है और मैं चाय पी रही हूँ।
हेलो एवरीवन, तो आज थोड़ा सा चेंज हो गया है। वर्मिसेली की जगह मैं ये राइस बचा हुआ रखा था तो इसको मैं फ्राई करके बनाऊंगी और मैं कैसे फ्राई करती हूँ वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगी।
तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में डाल दिया है घी और ऑनियन मैंने चॉप करके रख लिया है। ये है जीरा। जीरा जैसे ही हमारा हो जाएगा उसके बाद मैं डालूँगी इसमें प्याज। और ये आप पता है मेरे कढ़ाई सारी देखना, आप मेरी कढ़ाइयों को आठ साल हो गए हैं और आपको ऐसी चकमता चकमकाती, क्या बोलते हैं उसको, चमचमाती, सॉरी हाँ चमचमाती हुई मिलेंगी। तो मुझे पता नहीं क्यों सफाई से बहुत प्यार है, मैं एकदम चमका चमका के घिस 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 के अपने बर्तन भी साफ़ करती हूँ। आंटी लोग नहीं करते हैं, काम वाली आंटी नहीं करते हैं, तो मैं जब मेरे हाथ में आती ना तब मैं करती हूँ इन कढ़ाइयों को साफ़। आंटी लोग ऐसे ही करते हैं नॉर्मल। तो ये प्याज जैसे ही हो जाएगा उसमें मैंने डाल दिया है ये आधा था गाजर और आधी से ज़्यादा शिमला मिर्च थी, शिमला मिर्च पूरा डाल दिया था मैंने, क्योंकि फिर वो पड़ा रहता है ना, फिर कोई काम का नहीं होता। और मुझे पता है मैं सच मुझे कोई म्यूज़िक लगाने का मन नहीं होता अपने व्लॉग में, क्योंकि मुझे आप लोगों से बातें करना बहुत अच्छा लगता है, अपनी जो छोटी छोटी चीज़ें हैं वो शेयर करना। तो यहाँ पे मैंने इसमें प्याज डाल दिया है, बहुत थोड़ा सा प्याज डाल, बहुत थोड़ा सा सॉरी नमक डाला है, क्योंकि जो प्याज है ना वो अच्छे से मसाले पक जाएं, सॉरी जो सब्ज़ी है वो पक जाए अच्छे से। नमक डालने से ना थोड़ा सब्ज़ी जल्दी पक जाती है। और बाकी का जो नमक है वो मैं बाद में डालूँगी जब पूरा सब्ज़ी हो जाएगी। और ये फ्रोज़न थी मटर और कॉर्न, तो मैंने इसको बाद में इसलिए डाला है जब पूरा सब्ज़ी पक गई तब। आ, इसको पकाने की ज़रूरत नहीं थी फ्रोज़न मटर और कॉर्न को। तो अब मैंने यहाँ पे पूरा जो सॉल्ट है वो डाला है, बाकी मैंने मसाले इसमें कोई नहीं डाले हैं। मसाले बट ये डाला है मैंने जो ऑर्गेनो है वो और क्या डाला था मैंने? ब्लैक पेपर नहीं डाला क्योंकि ब्लैक पेपर किंचू के लिए तीखा हो जाता है, फिर वो खाता नहीं है। ये चिली फ्लेक्स इतना तीखा नहीं है, ये खा लेता है किंचू। तो मैं वही दिखा रही थी आपको, वो किया का था ऑर्गेनो। और बस यहाँ पे मैं अच्छे से इसको फ्राई कर लूँगी और इसके बाद सारी सब्ज़ियाँ पक गई हैं हमारी और ये सब्ज़ियाँ आप घी में ही पकाना, अदरवाइज़ इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा नहीं आएगा। तो ये जो राइस है मैंने ऐसे ही रख दिया था, वो उसको मैं तोड़ लूँगी अच्छे से मतलब सेपरेट कर लूँगी हाथ से क्योंकि इतना अच्छे से ये स्पैचुला से नहीं होता है। तो मैं इसको हाथ से करूँगी और फिर सारा राइस को अच्छे से फ्राई कर लूँगी, एकदम इक्वली मिला लूँगी इसको अच्छे से। और बस ये आपको ध्यान रखना है कि राइस डालने के बाद ना इसको आपको थोड़ी देर तक फ्राई भी करना है, तुरंत आपको इसको नीचे से नहीं उतारना, जिससे कि जो सॉल्ट और वो सब है ना वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए राइस के अंदर। और यहाँ पे मैंने डाल दिया है धनिया। धनिया का टेस्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है हर एक सब्ज़ी में, हर चीज़ हर किसी में। तो धनिया मैंने कम डाला है क्योंकि मैं धनिया अभी बहुत बचा बचा के चला रही हूँ, कंजूसी से चला रही हूँ क्योंकि अनुराग बार बार जाते जाते नहीं हैं ये कोविड के चक्कर में और इसलिए मेरी धनिया आ नहीं पाती। तो मैं अब इसको प्लेटिंग कर रही हूँ, सारी सबको दे रही हूँ मतलब ये अनुराग का लगा दिया है, फिर मेरा, फिर किंचू का। किंचू की क्लास ओवर हो गई है, अब हम लोग करेंगे ब्रेकफास्ट और मिलते हैं आपको ब्रेकफास्ट के बाद।
मम्मा ये जिप बंद कर दो।
क्या हॉट है?
और अब कितना भी बनाओगे स्पीड में चला रहा है।
और यहाँ पे हम लोगों की चल रही थी मस्ती, किंचू और मेरी ब्रेकफास्ट के बाद का ये क्लिप है। मैं कपड़े खड़ी करने चाह रही थी, बीच में ही आ गया और मैं इसके साथ खेलती हूँ, काफ़ी खेलती हूँ और फाइटिंग वाइटिंग हम लोग बहुत खेलते हैं, बट इसको पता होता है कि मम्मा कब serious है और कब खेल के मूड में है।
त्र त्र से त्रिशूल बनाया है बट ये स्लैंटिंग होता है ऐसा होता है ये।
त्रिशूल। हम्म।
ऐसे कर्व क्यों कर दिया? ऐसा नहीं होता ऐसा और ऐसा होता है। बट नाइस तो ब्रेकफास्ट हम लोगों का हो चुका है और अब मैं कर रही हूँ कपड़े फोल्ड। और ये देखो ये क्या कर रहे हैं शैतानी। सारे कपड़े मेरे फैला दिए हैं इसने पहाड़ बना रखा था उसको फ्लैट कर दिया पूरा। और अभी बज रहा है पौने बारह ब्रेकफास्ट हम लोगों का हो गया था ग्यारह सवा ग्यारह तक हो गया था।
साढ़े बारह
तो फिर हम लोग बातें करने लगे मैं और अनुराग।
इलेवन फोर्टी वन बच्चा मम्मा।
और इलेवन फोर्टी वन हो रहा है यस बारह नहीं बज रहा है, पौने बारह हो रहे हैं हाँ। तो बस, अब मैं फोल्ड करने के बाद फिर करूँगी अपना बाकी के बचे हुए काम। वो वाला रूम भी मैंने साफ़ कर दिया जो जिसमें ये क्लास कर रहा था। साफ़ मतलब अभी वो स्टैंड नहीं रखा है, क्योंकि अभी धूप आएगी तब बाकी के कपड़े जो सूखे नहीं हैं, उनको बाहर स्टैंड में डाल के रख देंगे तो थोड़ा धूप लग जाएगी। और फिर मैं अब नहाऊँगी, किंचू को स्टडी कराने बिठाऊँगी, थोड़ा सा इसका होमवर्क है वो, <clears throat> और जो अदर एक्टिविटीज़ मैं कराती रहती हूँ वो कराऊँगी। और हाँ आप लोगों के साथ ना मैं एक बार मतलब अभी आने वाले वीडियोस में शेयर करूँगी अपने व्लॉग्स में कि मैं किंचू को कैसे नहलाती हूँ और कैसे कोल्ड और कफ से बचा के रखती हूँ। हमें याद नहीं है लास्ट किंचू को कोल्ड कब हुआ था आई थिंक हो गए होंगे, डेढ़ दो साल तो हो गए होंगे, तब हुआ होगा। तो क्या मिस्टेक्स होती हैं लोगों से जब बच्चों को कोल्ड और कफ पकड़ लेता है आई मीन नहलाने के आसपास में जब नहलाते हैं तब। तो मैं अपने ट्रिक्स में क्या करती हूँ, कैसे किंचू को नहलाती हूँ, वो मैं शेयर करूँगी। बस, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय टेक केयर ध्यान रखिएगा। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, bell icon प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे आने वाले न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोग तक पहुंचती रहे। बाय टेक केयर, मिलते हैं न्यू ब्लॉग में।